नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study with Aim में। तो देखिए, आज मैं आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेकर आया हूँ। आज की ये न्यूज़ है आपकी कि जो आपकी जो पुलिस भर्ती है वो मई में होगी, 2000 पुलिस कांस्टेबलों की भर्ती। इससे पहले बोला गया था कि आपकी जो पुलिस भर्ती है वो कब होगी, आपकी मार्च में, ठीक है। इससे पहले जब भी डीजीपी के द्वारा ये बयान दिया गया था कि आपकी जो पुलिस की विज्ञापन है वो मार्च में आ जाएगा, तो आज आखिर मई में दो हज़ार पुलिस कांस्टेबलों की जो भर्ती है वो ऐसा क्यों कहा जा रहा है, तो इस सारी चीज़ों के बारे में जानकारी लेंगे। और आप सभी लोगों से एक बात कहना चाहता हूँ, आप हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। इसमें मैं आपको बताऊंगा कि विज्ञापन मार्च में ही आने वाला है, क्यों, प्रूफ के साथ बताऊंगा। तो आप हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। और आगे बढ़ाने से पहले अभी तक जिन लोगों ने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग इसको जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही साथ आप देखिएगा, जैसे आप सब्सक्राइब करेंगे बगल में बेल आइकन भी मिल जाएगा, इस बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि हम यहाँ पे कोई भी वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। उसी के साथ साथ एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ सभी लोगों को, जिन लोगों ने अभी तक हमारे telegram group को ज्वाइन नहीं किया है, वहाँ पे टेस्ट सीरीज चलाई जा रही है, एमसीक्यू चलाए जा रहे हैं, तो जिन लोगों ने उसको ज्वाइन नहीं किया है वे लोग ज्वाइन कर सकते हैं। कोई आपको कंपलसरी नहीं है उसे ज्वाइन करना, तो आपकी मर्जी है, आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो करिए, क्योंकि वहाँ पर हम तैयारी कराते हैं, pdf देते हैं। तो आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे Study with Aim सर्च करना है और जैसे आप सर्च करेंगे तो आपको हमारे यूट्यूब चैनल का जो आइकन है, इसी आइकन पे आपको telegram group भी बना हुआ मिल जाएगा, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। टोटल फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है, ये नहीं है कि आपको उसके लिए कोई भी पेमेंट करना है, टोटल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। आज की जो न्यूज़ है ये है आपकी मई में 2000 पुलिस कांस्टेबल भर्ती होंगे मई में। इससे पहले जब बोला गया था वो था मार्च में। अब ऐसा क्यों हो रहा है, इसका मेन कारण क्या है, और जो मैं बोल रहा हूँ कि आपका जो पुलिस की भर्ती है वो मार्च में क्यों बोल रहा हूँ मैं, ऐसा जानते हैं ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ। तो देखिए, यहाँ पे कल बागेश्वर में थे आपके डीजीपी, तो उनके द्वारा कहा गया है कि पुलिस महानिदेशक अशोक कुमार ने कहा कि एक से पंद्रह मई के बीच 2000 कांस्टेबलों की भर्ती होगी, ठीक है। इस, इस लाइन को आप नोट करिए, इसको आप ध्यान से देखिए, एक से पंद्रह मई के बीच, ठीक है, यानी कि पंद्रह दिन में, यानी कि फॉर्म, आपकी फॉर्म की बात नहीं हो रही है, ये आपकी फिजिकल की बात हो रही है, ठीक है। एक मई से लेके पंद्रह मई तक ये, ये सारी चीजें कोई और नहीं बताएगा और सब लोग आपको गुमराह करेंगे। तो आ, इससे क्या होगा कि आपकी जो तैयारी है ना उस पर फर्क पड़ता है। अगर आपको लगेगा कि मई में आने वाली है भर्ती, तो आप अपनी तैयारी को कुछ थोड़ा लूज कर लोगे, तो आपको लूज नहीं करनी है। इस बार 2000 पुलिस कांस्टेबलों की भर्ती है और Study with Aim पूरी जी जान से लगा हुआ है कि पुलिस कांस्टेबल की जो भर्ती, जो लोग हमारे चैनल से तैयारी कर रहे हैं उनका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो।
इसी को देखते हुए हमारे द्वारा यहाँ पे करंट अफेयर की क्लासें भी चलाई गई हैं और उत्तराखंड की जो नई सीरीज है उनको भी चलाया गया है। बहुत जल्दी ही मैं ल्यूसेंट की और, और भी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, उन सबकी वीडियोस लेके आने वाला हूँ सभी लोगों के लिए। कांस्टेबल भर्ती से पहले बहुत अच्छी तरीके से आपको तैयारी कराई जाएगी पुलिस कांस्टेबलों की, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, ठीक है। और बाकी देखिए यहाँ पे एक चीज़ ये भी कहा है कि इसी महीने एक सौ सड़सठ पुलिस उपनिरीक्षकों की भर्ती संपन्न हो जाएगी। अब भर्ती संपन्न होने का मतलब ये हो सकता है रैंकर परीक्षा से संबंधित हो, इस, इस पे मैं ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता हूँ कि वो 167 जो पुलिस उप, उपनिरीक्षक हैं वो भर्ती संपन्न हो जाएगी, इसका क्या कहना है, तो ये मेरे को नहीं पता। लेकिन मेरा मेन मोटो, मोटो आज आपका लिए यही है कि आप सभी लोग अपनी तैयारी को जी जान से बेहतर बनाइए, ठीक है। अभी भी अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखिए, ये नहीं कि आपसे कहा गया मई में 2000 भर्ती होंगी तो इसका मई में मत सोचिए। देखिए मार्च में ही आपका विज्ञापन आएगा, ठीक है। मान लीजिए आपका सेकंड वीक में विज्ञापन आता है या थर्ड वीक में विज्ञापन आता है मार्च के, तो देखिए एक महीना तो आपका फॉर्म भरने के लिए चाहिए होता है। मार्च से लेके अप्रैल तक तो ये आपका फॉर्म भरने में जाएगा ही। उसके बाद अप्रैल में जब लास्ट टाइम पे आपके एडमिट कार्ड जारी किए जाएंगे शारीरिक परीक्षा के लिए, शारीरिक दक्षता के लिए, क्योंकि आपको पता ही है जो पुलिस कांस्टेबल की भर्ती होती है उसमें सबसे पहले आपका जो होता है वो फिजिकल होता है। तो फिजिकल के लिए सबसे पहले फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। तो देखिए जो फिजिकल है अप्रैल के बाद मई, यानी कि आपका जो फिजिकल हो जाएगा 1 मई से लेके 15 मई तक का आपका पुलिस कांस्टेबल का फिजिकल हो जाएगा, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है क्योंकि अभी ये थोड़ी देर में वायरल हो जाएगा और ये क्या कहते हैं ये जो कटिंग है, और सब लोग ये सोचेंगे कि अब मार्च में नहीं आने वाली भर्ती, अब तो मई में आने वाली है भर्ती। तो उससे हो सकता है कि आप अपनी तैयारी पे आपका कुछ फर्क पड़े। तो आपको अपनी तैयारी में कोई फर्क नहीं डालना है, आपको अच्छे से तैयारी करनी है और बेहतर कोशिश करनी है आपको इस बार पुलिस कांस्टेबल की भर्ती के लिए, ठीक है। तो मेन चक्कर यही था कि मैंने आज सोचा कि आपके लिए ये वीडियो डालना बहुत ज़रूरी है। हो सकता है कि बहुत सारे जो युवा हैं वो गलत जो इन्फॉर्मेशन है उसके बहकावे में आ सकते हैं, ठीक है। आपको इस टाइम पे जो आपको गलत बहकावे में नहीं आना है। और ये जो मैंने बताया आपका 1 से लेके 15 मई के बीच, क्योंकि एक से एक से लेके 15 मई तक आज तक आपने देखा 15 दिन का लिए पुलिस कांस्टेबल में भर्ती का टाइम दिया जाता है क्या? अगर विज्ञापन आता, अगर मान लीजिए अगर आप ये सोच रहे हैं कि आपका 1 मई को विज्ञापन आएगा और 15 तारीख तक लास्ट डेट है, तो ये, तो ये पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। तो यानी कि आपका मार्च में विज्ञापन आएगा, अप्रैल तक विज्ञापन चलेगा और 1 मई से लेकर 15 मई तक आपकी जो पुलिस कांस्टेबल की भर्ती है वो भी संपन्न कराई जाएगी, ठीक है। आगे थोड़ा सा ये जो है इन्होंने आगे अपनी जो वहाँ पे इनकी डिस्कस हुई होगी, वार्तालाप हुई होगी, इसके बारे में बताया गया है। यहाँ से ये सारे बेकार की ये चीज़ें हैं वहाँ पे अभी जो भर्ती की तैयारी कर रहे हैं युवा, ये इनके लिए काम का नहीं है। वो वहाँ के जो अपराध नियंत्रण को लेकर जो बैठक हुई उनके बारे में है। तो ये सारी चीज़ें हुआ है। तो हमारे जो लाइक है, जो हमारे लाइक की जो खबर है वो यही है कि जो पुलिस महानिदेशक अशोक कुमार है उनके द्वारा यही कहा गया है कि एक से पंद्रह मई के बीच दो हज़ार कांस्टेबलों की भर्ती होगी, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, आज की इस वीडियो को मैं यहीं पर समाप्त करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। आपको किसी भी चीज़ को, ठीक है, पॉजिटिव वे में लेके चलना है, ये नहीं कि आप किसी भी चीज़ को नेगेटिव वे में लेके चले। देखिए मई में बोला है तो बहुत सारे लोग कहेंगे कि अब तो नहीं आने वाली, जिनको जो बोलना है वो बोलते रहेंगे, ठीक है। जिन्होंने सिलेक्शन पाना है वे लोग अभी से तैयारी करेंगे और दौड़ेंगे, अपना फिजिकल अच्छा बनाएंगे। वो लोग दूसरों की बातें सुनने से बेटर अपने फिजिकल में ध्यान ज़्यादा लगाएंगे, वरना बोलने वालों की कमी नहीं है। आप देखते देख सकते हैं जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे अच्छे भी हैं बुरे भी हैं। कुछ लोग इस न्यूज़ को गलत भी बताएंगे, कहेंगे कि नहीं ये गलत चीज़ हो रही है, ये नहीं होगा, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमारा काम है आप सभी लोगों को सही दिशा दिखाना, आप सभी लोगों की तैयारी को बेहतर बनाना, ठीक है। तो अगर आप सभी लोगों को हमारी ये जो मोटिवेशन जो वीडियो आज की मैंने बनाई पुलिस के लिए, और जो आपको एक अच्छा सा न्यूज़ दी आपके लिए कि ये जो मार्च में विज्ञापन जारी हो सकता है आपका और हो जाएगा थर्ड वीक तक, तो कैसी लगी आपको ये वीडियो नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, पुरानी वीडियोस देखिएगा। उत्तराखंड के में हमने हज़ार क्वेश्चनों को वहाँ पे आप सभी के लिए लाए हुए हैं, वन लाइनर लाए हुए हैं, एमसीक्यूज लाए हुए हैं। एक बार आप जाइए हमारे चैनल पे और उसके प्लेलिस्ट को चेक करिए, उसके बाद जाके आप हमारे साथ तैयारी करिए, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। आज शाम तक आपका साप्ताहिक करंट अफेयर का पार्ट वन आ जाएगा, यानी कि इस, इस, इस मार्च सप्ताह का, मार्च से हम साप्ताहिक करंट अफेयर दे रहे हैं, तो ये साप्ताहिक करंट अफेयर भी आ जाएगा। तो आप चाहें तो इस साप्ताहिक करंट अफेयर को भी देख सकते हैं, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपका जो तैयारी है वो और भी बेहतर होगी आने वाली जितनी आपकी परीक्षाएं होने वाली हैं। और मैं कोशिश जरूर करूंगा कि आप सभी के लिए वन लाइनर जो सीरीज है वो एक बार फिर से चलाऊं, क्योंकि बहुत सारे लोगों का है कि आप वन लाइनर लेके आइए, तो मैं आपके लिए वन लाइनर, ऊपर से आपका उत्तराखंड की important question, previous year question, तो बहुत सारी चीज़ें आप सभी के लिए लेके आने वाला हूँ कुछ टाइम पे। तो आप सभी लोग हमसे जुड़े रहिए Study with Aim के साथ। telegram group को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है। किसी भी चीज़ के लिए हम पहले से ही बोलते हैं, जब से मैंने चैनल स्टार्ट किया है, आपसे इन फ्यूचर भी किसी भी कोर्स को चलाया जाएगा उसके लिए आपके लिए आपसे किसी भी तरीके की कोई पेमेंट नहीं मांगी जाएगी, ठीक है। तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, किसी भी तरीके के लिए कोई पेमेंट नहीं मांग रहे हैं, बस आप सभी की भलाई के लिए कर रहे हैं। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।